हेलो एवरीवन, कैसे हो गाइस आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। गाइस आज की क्लास में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे और ये ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके स्ट्रेट से रिलेटेड होंगे, यानी जल संधियों से रिलेटेड होंगे, ठीक है। यानी अगर हम बात करें कि किस कॉन्टिनेंट से लेकर और किस कॉन्टिनेंट के बीच आपकी कौन सी जल संधि है, तो कुछ इस तरीके के आपके ये क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके के आपके क्वेश्चंस होंगे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो थोड़ा ध्यान से कीजिएगा गाइस। ये कट कट क्यों आ रही है, ठीक है, ठीक है गाइस। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे, जल संधियों से रिलेटेड होंगे, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेट, स्ट्रेट के नाम से जानी जाती है इंग्लिश में। और ये जल संधियाँ अक्सर एग्जाम्स में पूछी जाती है, चाहे वो आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो या टीचिंग या नॉन टीचिंग जो भी एग्जाम्स हो, तो बहुत सारे एग्जाम्स में इस तरीके के क्वेश्चंस काफ़ी देखने को मिलते हैं। तो गाइस बहुत ध्यान से देखने का, देखिएगा ये वीडियो, आपके आगे आने वाले D triple S B, K V S, N V S, H TET, C TET सबके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो कुल ट्वेंटी क्वेश्चन है ये। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है इसमें, निम्न में से कौन सी जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी इंटरनेशनल डेट लाइन की कौन सी जल संधि सबसे ज़्यादा नज़दीक है? तो यहाँ पर गाइस हम ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन हमारे पास चार हैं, पनामा जल संधि, स्वेज, डोवर, बेरिंग। तो you know that ये हमारी पृथ्वी है और ये आपकी जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है और यहाँ पर पड़ती है हमारी इंटरनेशनल डेट लाइन 180 डिग्री वेस्ट में, ठीक है। और यहीं पर 180 डिग्री वेस्ट में आपकी जो पड़ता है वो पड़ता है बेरिंग सागर। तो आंसर रहेगा बेरिंग जल संधि, ठीक है। आंसर क्या रहेगा? बेरिंग जल संधि। याद रखना ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टू, विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि निम्न में से कौन सी है? तो आपको बताना सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है। ऑप्शन देखते हैं, डेविस, बेरिंग, जिब्राल्टर और बासपोरस जल संधि। तो गाइस यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होने वाला है वो है डेविस जल संधि। तो जो डेविस जल संधि है वो संसार की सबसे चौड़ी स्ट्रेट है, वाटर स्ट्रेट है, ठीक है। इसको ध्यान रखने का, ध्यान रखना, डेविस जल संधि आपके नॉर्थ अमेरिका में पड़ती है ये। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, एशिया और उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा अलग होते हैं? बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। कुक जल डमरू मध्य, बोस जल डमरू मध्य, डोवर जल डमरू मध्य या बेरिंग जल डमरू मध्य। तो गाइस इसका जो राइट आंसर होगा, जो एशिया और उत्तरी अमेरिका, एशिया और उत्तरी अमेरिका, देखो ये आपका आ, एशिया का पार्ट पड़ता है और यहाँ से पड़ता है उत्तरी अमेरिका। तो यहाँ पर आपका बेरिंग सागर है, ठीक है, बेरिंग सागर है जिसके नज़दीक से आपकी इंटरनेशनल डेट लाइन भी गुजरती है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बेरिंग जल डमरू मध्य। देखो जो स्ट्रेट होती हैं यानी दो वाटर बॉडी को जब कोई मिलाती है तो उसको बोलते हैं जल डमरू मध्य। उसके अलावा इसे जल संधि के नाम से भी जाना जाता है, भू स्थल संधि के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा होगा बेरिंग जल डमरू मध्य, नॉर्थ अमेरिका और आपके एशिया के बीच में।
नेक्स्ट आता है हामूर्ज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? बहरीन और कतर, ईरान और यूएई और ओमान और यूएई और ईरान और यमन। तो गाइस राइट आंसर रहेगा जो हामूर्ज वो जल संधि है, वाटर स्ट्रेट है, वो आपकी ईरान और यूएई को अलग करती है। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? ऑस्ट्रेलिया का ही एक आइलैंड है तस्मानिया आइलैंड, ऑस्ट्रेलिया के साउथ और ईस्ट में पड़ता है। तो तस्मानिया आइलैंड दोनों अलग होते हैं। कौन सा इनके बीच में स्ट्रेट पड़ती है? बोस जल डमरू मध्य, पाक जल डमरू मध्य, डोवर जल डमरू मध्य या बेरिंग जल डमरू मध्य? तो राइट आंसर रहेगा गाइस बोस जल डमरू मध्य, ऑप्शन ए इज करेक्ट. तो ऑस्ट्रेलिया प्लस तस्मानिया आइलैंड कौन सी स्ट्रेट पड़ेगी आपकी? बोस, बोस, ठीक है, बोस स्ट्रेट पड़ेगी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? ऑप्शन ए भारत और पाकिस्तान को, भारत और म्यांमार को, भारत और श्रीलंका को, पाकिस्तान और ईरान को। तो गाइस इसका राइट आंसर रहेगा जो आपकी सबको पता भी है, एग्जाम में भी हद से ज्यादा बार ये क्वेश्चन आता है, पाक जल संधि। तो भारत और पाकिस्तान को बिल्कुल भी भूल के मत करना, कहीं सोचो कि पाक है तो पाकिस्तान आएगा। राइट आंसर इज पाक और भारत और श्रीलंका को। पाक जल संधि जो है भारत और श्रीलंका को जोड़ती है या अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से, अटलांटिक को हिंद महासागर से, अटलांटिक महासागर को प्रशांत से और प्रशांत महासागर को हिंद महासागर से। तो गाइस जो बेरिंग जल डमरू मध्य है जो मैंने अभी बताया, ये आपका एशिया और ये आपका नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पर पड़ता है आपका प्रशांत महासागर, प्रशांत, और ऊपर पड़ता है आर्कटिक ओशियन। तो प्रशांत महासागर और आर्कटिक ओशियन को आपका सेम बेरिंग सागर ही जोड़ेगा, ठीक है। तो बेरिंग जल डमरू मध्य द्वारा दोनों ये महासागर अलग किए जाते हैं। आर्कटिक ओशियन हमारी पृथ्वी का सबसे छोटा ओशियन है और प्रशांत महासागर सबसे बड़ा ओशियन है। तो इन दोनों को अलग करता है बेरिंग जलडमरू मध्य, option A is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर एट, मलक्का जल संधि किन दो सागरों को संयुक्त करती है यानी आपस में जोड़ती है? ऑप्शन देखते हैं, अंडमान सागर या दक्षिणी चीन सागर, जावा सागर या सेलिबीत सागर, मारमारा सागर या एजियन सागर, जावा सागर या जापान सागर। तो गाइस इसका राइट आंसर रहेगा जो आपका मलक्का जल संधि है वो अंडमान सागर और दक्षिणी चीन सागर के बीच में है, ठीक है, दोनों के बीच में है ये जल संधि, मलक्का जल संधि जिसे कहते हैं। तो दो सागर आएंगे, एक तो अंडमान सागर जो कि अंडमान निकोबार द्वीप के निकट है, दूसरा चीन के निकट है दक्षिणी चीन सागर, दोनों के बीच है ये जल संधि मलक्का जल संधि, ध्यान रखना इसको, इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, भूमध्य सागर और अटलांटिक, अटलांटिक का हिंदी में कहते हैं अंध महासागर को जोड़ने वाली जल संधि है। इन दोनों सागरों को कौन सी जल संधि जोड़ती है? डेविस जल संधि, जिब्राल्टर जल संधि, मेसीना जल संधि या बोनीफेसियो जल संधि। तो देखो भूमध्य सागर और अटलांटिक, कल ही मैंने आपको पढ़ाया है ये, हमने कल ही अफ्रीका कॉन्टिनेंट लाइव सेशन में कंप्लीट किया है रात को नौ बजे। तब मैंने आपको बताया था कि भाई अटलांटिक जो ओशियन है और भूमध्य सागर दोनों को कौन सी जोड़ती है, तो वो जोड़ती है आपकी जिब्राल्टर जल संधि, जिसे की ऑफ मेडिटेरियन सी भी कहते हैं, यानी भूमध्य सागर की कुंजी के नाम से भी जानी जाती है जिब्राल्टर जल संधि। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन, जाफना प्रायद्वीप और श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास है। पास बिल्कुल आपका वही रहेगा, यानी एक सेंस ये आपका लगभग जल संधि जैसा ही होता है। तो जा, जाफना प्रायद्वीप और श्रीलंका, डंकन पास, एलिफेंटा पास, दस डिग्री चैनल, अल्बर्टा पास। तो गाइस राइट आंसर रहेगा आपका एलिफेंटा पास। ठीक है, तो आपका जाफना प्रायद्वीप और श्रीलंका को आपस में जोड़ने वाला जो पास है उसका नाम है Elephanta pass. Option B is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, जल डमरू मध्य कहलाता है। क्या होता है जल डमरू मध्य? दो सागरों को मिलाने वाली संकरी जलधारा, दो समुद्रों के बीच की पतली संकरी भूमि पट्टी, या फिर आपकी समुद्र और स्थल का मिलन स्थल, या इनमें से कोई नहीं। तो गाइस राइट आंसर रहेगा जल डमरू मध्य किसे कहते हैं? दो सागरों को मिलाने वाली जो संकरी जलधारा होती है उसे कहते हैं जल डमरू मध्य। राइट ऑप्शन रहेगा option A is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मेडागास्कर और अफ्रीकी मुख्य भूमि के बीच स्थित है। गिनी की खाड़ी, जिब्राल्टर जल संधि, मोजाम्बिक चैनल, बेरिंग जल संधि। तो गाइस ध्यान देना, जो मेडागास्कर है वो आपके अफ्रीका का प्रमुख आइलैंड है, यानी अफ्रीका का अगर हम ये कहें सबसे बड़ा आइलैंड है तो गलत नहीं होगा। अफ्रीका का सबसे बड़ा आइलैंड है मेडागास्कर आइलैंड। तो मेडागास्कर और अफ्रीका की मुख्य भूमि के बीच जो जल संधि आपकी आती है वो है मोजाम्बिक चैनल। दोनों के बीच है मोजाम्बिक चैनल, याद रखना। और इसे इन्हीं के बीच मोजाम्बिक समुद्री धारा भी बहती है। ठीक है, तो मोजाम्बिक चैनल करेक्ट रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है? तो यूरोप प्लस अफ्रीका कौन सी जल संधि आती है? तो guys Bosporus, Gibraltar, Dover, Bering. तो you know that, आप सबको पता भी होगा यूरोप और अफ्रीका के बीच एक सागर आता है भूमध्य सागर, उसी तरीके से एक जल संधि आती है जिसका नाम है जिब्राल्टर जल संधि। तो यूरोप प्लस अफ्रीका कौन सी जल संधि रहेगी? जिब्राल्टर जल संधि। ठीक है, तो उसी तरीके से आप इसको याद रखना, ये जल संधि आपके यूरोप और अफ्रीका दोनों को एक दूसरे से अलग भी करती है।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, डोवर जल संधि जोड़ती है। डोवर जल संधि किसे किसे जोड़ती है? बाल्टिक सागर और बोथनिया की खाड़ी को, बिस्के की खाड़ी और इंग्लिश चैनल को, और उसके अलावा गाइस इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को, और आपका लास्ट ऑप्शन है सेल्टिक सागर और आयरिश सागर को। तो राइट आंसर रहेगा जो आपकी डोवर जल संधि है वो किस किस के बीच में है? वो गाइस आपके इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर के बीच में, यूरोप में है ये इंग्लिश चैनल, ठीक है, यूरोप के आई थिंक वेस्ट वाले पार्ट में पड़ती हैं। इंग्लिश चैनल प्लस उत्तरी सागर चैनल, इसको बोलते हैं डोवर जल संधि के द्वारा दोनों जुड़ते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बाब अल मंडब जल संधि निम्न में से किन दो सागरों को जोड़ती है? लाल सागर एवं ओमान की खाड़ी, फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी, लाल सागर एवं अदन की खाड़ी, ओमान की खाड़ी और अदन की खाड़ी। तो गाइस जो आपकी बाब अल मंडब जल संधि है, बाब अल मंडब, ये जोड़ती है लाल सागर और अदन की खाड़ी को। लाल सागर और अदन की खाड़ी को बाब अल मंडब के द्वारा जोड़ा जाता है। तो ये जल संधि आती है लाल सागर और अदन की खाड़ी के बीच, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना, लाल सागर और अदन की खाड़ी, अदन की खाड़ी के बीच आती है ये। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हार्मुज जल संधि निम्न में, निम्नलिखित में से किसे दो खाड़ियों को आपस में जोड़ती है? फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी, ओमान की खाड़ी और मसीरा की खाड़ी, मसीरा की खाड़ी और अदन की खाड़ी, अदन की खाड़ी और आपकी ओमान की खाड़ी। तो राइट आंसर रहेगा आपका फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है। फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी दोनों बे है ये, और दोनों बे के बीच आती है आपकी हार्मुज जल संधि। फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच आती है हार्मुज जल संधि, याद रखना इसको, हार्मुज जल संधि, फारस की खाड़ी प्लस ओमान की खाड़ी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जिब्राल्टर जल संधि किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है? स्पेन और अल्जीरिया। स्पेन गाइस आपका यूरोप का है, अल्जीरिया आपका पड़ता है अफ्रीका का। स्पेन और अल्जीरिया, स्पेन और मोरक्को, पुर्तगाल और अल्जीरिया और पुर्तगाल और मोरक्को। तो गाइस ध्यान रखना, यूरोप का तो पड़ता है स्पेन और आपकी अफ्रीका का पड़ता है अल्जीरिया, ठीक है, तो सॉरी अफ्रीका का पड़ता है मोरक्को, अफ्रीका का मोरक्को और स्पेन का, यूरोप का स्पेन। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, option number B is correct option रहेगा। स्पेन और मोरक्को को अलग करती है जिब्राल्टर जल संधि, यूरोप प्लस अफ्रीका जिब्राल्टर जल संधि। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन, इंग्लिश चैनल स्थित है। इंग्लिश चैनल किसके बीच में है? बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। इंग्लिश चैनल इंग्लैंड और फ्रांस के बीच, इंग्लैंड और जर्मनी के बीच, इंग्लैंड और बेल्जियम के बीच या इंग्लैंड और हॉलैंड के बीच। तो गाइस जो आपका इंग्लिश चैनल है, यूरोप में है इंग्लिश चैनल, ये पड़ता है इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। तो option A is correct, England और फ्रांस, याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कौन सा जलाशय अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को कौन सा जलाशय अलग करता है? Ten degree channel, 11 डिग्री चैनल, अंडमान समुद्र, बंगाल की खाड़ी। तो राइट आंसर रहेगा 10 डिग्री चैनल। जो 10 डिग्री चैनल है वही आपके अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। ये क्वेश्चन ये लगा लो हद से ज़्यादा बार एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, ठीक है। तो आपका रहेगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है कौन सा channel, 10 degree channel. Next question आता है क्वेश्चन नंबर 20 और आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। ये कुछ आपको जल संधियां दी गई हैं, बेरिंग जल संधि, डोवर जल संधि, जिब्राल्टर जल संधि और पाक जल संधि। मैंने आपको सारी जल संधियां पढ़ा दी एक्चुअली गाइस। आपको पता है बेरिंग जल संधि भी किन किन के बीच में है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये हमारे ऑप्शंस है, ब्रिटेन और फ्रांस, भारत और श्रीलंका, अलास्का और रूस और स्पेन और उत्तरी अफ्रीका। तो जो बेरिंग जल संधि पड़ती है वो रूस किसका पार्ट है, एशिया का, ठीक है। कुछ पार्ट यूरोप में आता है, कुछ एशिया में आता है। तो रूस और अलास्का के बीच में आती है आपकी बेरिंग जल संधि, ठीक है। अलास्का आपका यूएसए का पार्ट है, नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, और रूस आपका किसका पार्ट है, एशिया का पार्ट है। तो दोनों के बीच आती है बेरिंग जल संधि। डोवर जल संधि अभी हमने पढ़ा था, डोवर जल संधि हमारे किसके और किसके बीच में आती है। तो गाइस जो डोवर जल संधि आएगी आपकी ब्रिटेन और फ्रांस के बीच आती है। किसके बीच, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच डोवर जल संधि। जिब्राल्टर जल संधि की बात करें तो स्पेन और उत्तरी अफ्रीका, जिसका मोरक्को पड़ता है कंट्री, ठीक है। स्पेन आपकी यूरोप की कंट्री है और उत्तरी अफ्रीका आपकी मोरक्को। तो स्पेन और उत्तरी अफ्रीका के बीच में आती है कौन सी आपकी, स्पेन और उत्तरी अमेरिका के बीच में जिब्राल्टर जल संधि। और पाक जल संधि भारत और श्रीलंका। एक बार और आपको रिवाइज करवा दूं गाइस, ध्यान रखना, जो आपकी बेरिंग जल संधि आती है, देखो एक बार और फिर से, बेरिंग जल संधि किसके और किसके बीच में आएगी, अलास्का और रूस के बीच में। सेकंड आपकी आती है डोवर जल संधि ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में। जिब्राल्टर जल संधि ये पड़ेगी आपकी गाइस स्पेन और उत्तरी अफ्रीका के बीच में, और पाक जल संधि भारत और श्रीलंका के बीच में। तो एक क्वेश्चन में चार आंसर यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। तो कैसे लगे क्वेश्चंस कमेंट बॉक्स पर मुझे बताना, और क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना वीडियो को, ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट जुड़े। और इसके साथ साथ अगर न्यू हो मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास इजीली पहुंच जाए, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर हमारे 20 क्वेश्चंस खत्म होते हैं। फिर मिलेंगे हम अपने आज रात 9 बजे लाइव सेशन के साथ, तो लाइव क्लास में जुड़ना मत भूलिए। Okay, have a nice day, bye bye, see you.